हेलो एवरीवन, आज है 22 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं। अस्सी रुपए का ये शेयर है और थोड़ी बहुत तेज़ी हमने यहाँ पर देखी ज़रूर है, लेकिन साथ ही साथ एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस कंपनी से कि जो अगले महीने बजट आने वाला है वहाँ पर आने वाले दौर में इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर फोकस किया जाएगा और ऐसे में एक बड़े बेनिफिशियरी के तौर पर BHEL निकल कर आ सकता है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या वाकई में BHEL के पास वो काबिलियत है, क्या वाकई में BHEL को बजट का कोई फ़ायदा मिल सकता है कि नहीं, और हाल फिलहाल BHEL में चल क्या रहा है, खरीदारी के मौके है भी कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अस्सी रुपये का शेयर है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का। एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में यहाँ पर साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है। आप देखिए 84 से एक झटके में टूटा था, 73 पर आया, वापस बाउंस बैक दिखाया, वापस अब धीरे धीरे इसी रेंज के आसपास, अस्सी रुपए की रेंज के आसपास के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। ना ही कोई बड़ी तेजी है, ना ही कोई बड़ी गिरावट है। लेकिन एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में यहाँ पर 30 से 31 परसेंट का ग्रोथ भी है, लेकिन लंबे समय तक ये परफॉर्म नहीं किया। ठीक है, जैसे ही 42 पे गया एक बढ़िया बाउंस बैक दिखाया, 90 तक चला गया ये, बाद में टूटा, फिर अभी थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो BHEL के ऊपर मेरे कई सारे videos हैं। जब ये टूट रहा था मैंने कहा था कि 50 के नीचे जब तक मिल रहा है दबा के खरीदो इसको, क्योंकि लॉन्ग टर्म में देखो मैं मानता हूं कि इंडिया में ना मैन्युफैक्चर के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा, क्योंकि चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी हम कम कर सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग में, और सरकार इसको बढ़ावा देने के लिए कई सारे इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड करवाने वाली है। सरकार बड़ा बजट अलोकेशन भी वहां पर कर सकती है आने वाले दौर में, और कहीं ना कहीं उसका एक बड़ा बेनिफिशियरी BHEL होगा। और यही वजह से कि मैंने कहा था कि 50 के नीचे मिल रहा है, खरीदो इसको, खरीदो इसको, डेफिनेटली बेहतर मौके हैं। लेकिन साथ में मैंने ये भी कहा था कि मैं इस पर लॉन्ग टर्म के लिए बेट नहीं लूंगा। लॉन्ग टर्म से मेरा मतलब है कि मैं इसको खरीद के भूल नहीं जाऊंगा, मैं याद रखूंगा इसको। और जब भी नीचे होगा खरीदारी के मौके होंगे, जब भी ऊपर जाएगा यहाँ पर प्रॉफिट लेकर भागने वाले ही मौके बनने वाले हैं। मतलब कि नीचे है खरीदो, ऊपर है बेचो और भाग जाओ इसको। और अभी तीन साल के सबसे हाई के आसपास बैठा है, नब्बे रुपए तक का हाई बना था इसका, अभी टूट के अस्सी के आसपास है। और इवन इससे पहले भी अगर हम देखें तो ये शेयर दो बार टूटा है पचहत्तर से अस्सी रुपए की रेंज में जाने के बाद। तो इस बार क्या बड़े ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है कि नहीं, वो भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। हालांकि BHEL को निकलकर एक अच्छी खबर भी आई थी, 300 करोड़ का बड़ा ऑर्डर भी मिला था, और इसी वजह से अगर आप देखें तो तेजी आई थी यहाँ पर फ्राइडे को। फ्राइडे को तेजी आई थी। अगर आप एक दिन का ग्राफ यहाँ पर देख ले तो फ्राइडे को तेजी बनी, लेकिन बाद में हुआ क्या, ये गया था, ये 83 पर गया था ये, ठीक है। जैसे ही न्यूज़ मीडिया में खबर आना शुरू हो गई कि भैया इनको 300 करोड़ का ऑर्डर मिल गया, 300 करोड़ का ऑर्डर मिल गया, कई सारे मीडिया हाउस ने कवर किया, लोगों ने खरीदारी करना शुरू कर ली। लेकिन बाद में हुआ क्या कि नीचे की तरफ गया, क्लोज हुआ ये 80 के आसपास।
और यही वजह होती है कि कभी भी कोई न्यूज़ आती है तो उसको ध्यान में रख के कभी एकदम से इम्पल्सिव बाइंग नहीं करनी चाहिए। हमेशा किसी भी कंपनी में अगर आप खरीदारी करते हो तो इसके फंडामेंटल्स को देखो कि भैया कैसा बिहेव कर रहा है। अगर आप इसका तीन साल का ग्राफ देख रहे हो तो पता चलेगा कि यार इवन दस साल का भी अगर आप ग्राफ देख लो इसका तो पता चलेगा कि एक बड़ी रफ्तार के बाद ये करेक्शन दिखाता है। अब देखो बड़ी रफ्तार पहले भी बनी थी, ठीक है, उतने बड़े करेक्शन भी आए, फिर रफ्तार बनी, फिर बहुत बड़ी गिरावट रही और ये जो पीरियड था ना इनका 2017 से लेकर 2020 वो काफ़ी ख़राब रहा। बाद में धीरे धीरे ये ऊपर जाने की कोशिश कर ज़रूर रहा है और मैं मानता हूँ कि फ्यूचर इसका हो सकता है, अच्छा फ्यूचर हो सकता है इनका, लेकिन कंपनी को उस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा, कंपनी को अपने प्रॉफिट में, रेवेन्यू में वो चीज़ दिखानी पड़ेगी और कंपनी वो दिखा नहीं पा रही है, ये एक बड़ा कंसर्न है। हमें न्यूज़ तो बहुत मिल रही है, ठीक है, BHEL को लेकर कि इतने बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं, ये ऑर्डर मिला, इनसे ऑर्डर मिला, आर्मी से ऑर्डर मिला, नेवी से ऑर्डर मिला इनको, ठीक है, लेकिन वो एज अ प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं। यहाँ पर एक खबर थी कि 300 करोड़ का ऑर्डर मिल चुका है इनको, ठीक है, और एक दिन में तेजी भी आ गई, लेकिन बाद में धीरे धीरे ये गिरावट में क्लोज हुआ था, मतलब उस हाई से गिरा था ये, ठीक है। हालांकि इनको जो ऑर्डर मिला था वो गुजरात से मिला था, ठीक है, गुजरात से ऑर्डर इनको मिला हुआ था और 200 मेगावाट यूनिट का एक और 210 मेगावाट यूनिट के जो ऑर्डर्स है वो BHEL को यहाँ पर मिले हुए हैं और गुजरात स्टेट इलेक्ट्रिसिटी कॉरपोरेशन की तरफ से ये ऑर्डर मिले हैं इनको, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है, कोई ख़राब चीज़ नहीं, अच्छी बात है ये। लार्ज कैप शेयर है, अट्ठाईस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर देखें तो काफ़ी हाई थे, तकरीबन तीन करोड़ चालीस लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स थे, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि सिर्फ बारह करोड़ का प्रॉफिट इन्होंने दिखाया था सितंबर क्वार्टर में। रेवेन्यू अच्छे थे पाँच हज़ार दो सौ करोड़, लेकिन उससे पहले के क्वार्टर में एक सौ अट्ठासी करोड़ का लॉस था, पिछले साल भी लॉस था, तो कंपनी लॉस ज़्यादा कर रही है। बीच बीच में एक दो क्वार्टर में प्रॉफिट दिखा देती है, लेकिन बाद में क्या होता है वो कंसिस्टेंसी देखने को नहीं मिल रही है इनके प्रॉफिट में, और ये एक कंसर्न है। हालांकि सरकारी कंपनी है, डूबेगी नहीं, कतई नहीं डूबेगी है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। एलआईसी के पास 10.07% की होल्डिंग भी नजर आ रही है। डिविडेंड की बात करें तो वो भी पे करना शुरू कर दिया है इसने। BHEL को लेकर अगर हम देखें तो बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड तो हो ही रहे हैं यहाँ पर, लेकिन साथ ही साथ अगर हम इनके कंपनी के रिजल्ट्स की बात करें, क्वार्टरली रिजल्ट्स, क्योंकि जाहिर सी बात है उसी के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है, तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई, लेकिन जैसे आएगी डेफिनेटली हम उसके बारे में भी बात करेंगे। 2022 में इसने 40 पैसे का डिविडेंड पे किया, जो कि अच्छा है, ठीक है, ख़राब नहीं है, लेकिन उससे पहले दो साल तक पे नहीं किया था। 2019 में पे किया था, 20 और 21 में पे नहीं किया था इसने डिविडेंड, 22 में पे करना शुरू कर दिया, 23 में भी, में भी शायद पे करेगा ये। यहाँ पर रेवेन्यू देखो तो लगातार टूट रहे थे, 22 में रेवेन्यू में जंप आया, सत्रह हज़ार करोड़ तक चले गए, 22 में इक्कीस हज़ार करोड़ हुए, और 23 में भी ये आपको बीस इक्कीस हज़ार करोड़ के ही रेवेन्यू देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जहाँ तक प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो 2022 में आपको देखने को मिलेगा कि प्रॉफिट तो तीन सौ पचानवे करोड़ का है। तो याद रखें यहाँ पर हुआ क्या था 2022 फाइनेंशियल ईयर में कि शुरुआती तीन मतलब दो क्वार्टर में बड़े लॉस थे, ठीक है, तीसरे क्वार्टर में थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ, वो भी सिंगल डिजिट का।
चौथे क्वार्टर में 917 करोड़, नौ सौ, 915 करोड़ के आसपास कुछ, कुछ प्रॉफिट हुआ था। तो कुल मिलाकर वो प्रॉफिट तीन सौ पचानवे करोड़ हो, हो पाया यहाँ पर। अब 2023 में क्या हो रहा है यहाँ पर अगर आप देखो तो, तो पहले क्वार्टर में 188 करोड़ का लॉस हो चुका है इन्हें, दूसरे क्वार्टर में 12 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है इन्हें, ठीक है। और अभी तीसरे क्वार्टर और चौथे के रिजल्ट्स आने बाकी है। तो पहले दो क्वार्टर का देखा जाए तो अभी भी कंपनी बड़े लॉसेस में है 2023 के। तो आने वाले दो क्वार्टर में अच्छे प्रॉफिट्स दिखना ज़रूरी है, और वो नहीं दिखते हैं तो भैया सही बात तो नहीं होगी यहाँ पर। कंपनी को लेकर देखें तो परफॉर्मेंस इनका थोड़ा सा एवरेज ही रहा है, वैल्यूएशन थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, 62 का पी है, सेक्टर पी 54 का है, थोड़ा सा महंगा ज़रूर है। और यही वजह है कि मैं अभी इस प्राइस पर नहीं खरीदूंगा, क्योंकि देखो जिस प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है ना वहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन पहले भी बना है, शायद आगे भी बन सकता है। और रिजल्ट्स के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड भी करता है। देखो बजट वाले दिन या फिर उससे पहले मैं मानता हूँ कि न्यूज़ की वजह से शायद थोड़ी बहुत तेज़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है, इस बात से मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है कि न्यूज़ वाले कितना हाइप बनाते हैं इसको लेकर। और 10% एनालिस्ट कह रहे हैं खरीदारी करो। और शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास अच्छी खासी होल्डिंग है, प्रमोटर यहाँ पर गवर्नमेंट है, 63.17% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 3.20% म्यूचुअल फंड के पास है, 11.70% अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 8.48% एफआईएस के पास है, और रिटेल और अदर की मिलाकर 13.45% की होल्डिंग, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 10.38% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल मैं इतना ही कहूंगा BHEL को लेकर कि जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहे हैं वो प्राइस थोड़ा सा महंगा मुझे लग रहा है, और इसीलिए मैं to be on a safe side खरीदारी की रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये ज़रूर रहेगा कि कंपनी, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ख़राब है, कंपनी काफ़ी अच्छी है, बस ये कि आपको सही प्राइस पे मिलना चाहिए। और आने वाला जो एक हफ्ता है ना, बजट से पहले वाला जो अभी एक, एक हफ्ता है, डेफिनेटली आपको न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा बज़ देखने को मिल सकता है कि इस कंपनी को फ़ायदा होगा, उस कंपनी को फ़ायदा होगा, और ऐसे फ़ायदे वाली लिस्ट में शायद आपको BHEL देखने को मिल जाए, और शायद उसकी वजह से शायद शेयर में आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे वाला, मतलब थोड़ा बहुत ऊपर ही वाला सीन देखने को मिल जाए। लेकिन याद रखिए वो सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ बेस्ड होगा, एक हफ्ते के लिए का गेम होगा। बजट के बाद सब कुछ आपको पता चल जाएगा कि थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी दोबारा से देखने को मिल जाएगी यहाँ पर। तो यही कहूँगा आपसे कि BHEL कंपनी अच्छी ज़रूर है, लेकिन हाई प्राइस में खरीदने वाली कंपनी नहीं है, तो उस चीज़ के बारे में याद रखिए। और जहाँ तक खरीदारी के मौके की बात करूँगा, मुझे लगता है कि 70 रुपये के नीचे अगर BHEL का शेयर जाता है तो ही आप वहाँ पर ऐड करने की शुरुआत कर सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और BHEL के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.